रहसां के फिलवड़ा शहर्ट कोटवाली शेतर में एक रिसॉर्ट के स्विमिंग पूल में डूबने से आठ वेफ पांस साल के दो मासूम भाईयों की मौत हो गई दोनों बचे परीजणों के साठ दपाम रिसॉर्ट में आयोजी शादी समारों में शामिल होने आये थे बच्चों के शिवत जीलास्पताल की मूर्चरी पोस्टमाटम करवाने के बाद परीजणों को सौब दिय गए दोनों बच्चों की मा की खबर जब उनकी गाम काच्छोला पहुँची तो वहाँ शोप छा गया कोटवाली थानादिकारी डीपी दादीश ने कहा कि काच्छोला कस्वे के अमित कास्ट के दो बेटे अड़नाव आठवे अहान पांच रविवार को हर्नी मादेव शेत्र सेट दपाम रिसोर्ट में आयोजे शादी समारो में शरीक होने परीजनों के साथ आये थे परीजन शादी समारो में व्यस्त थे तब भी दोनों मासूम भाई खेलते वे रिसोर्ट परीशर में बने तरंताल की ओर चले गए और खेल खेल में अंदर जा गिरे हर्नी मादेव के पास एक पाम रिसोर्ट है जिसमें साधी समारो आदी होते हैं अज तीन बजे उसमें एक साधी समारो चल रहा था उसी दोरान दो बालक एक साथ साल का और एक पांच साल का खेलते खेलते तरंताल की तरफ चले गए और वहां पे तरंताल में उतर गए जिससे उनकी डूबने से डैत होई अभी वरत्मान में हमने डिजोर्ट जो भी इंचार्जें उनके खिलाब मुगदमा दर्स किया है जांच करेंगे और लापरवाई पाई गई तो आगे सव उठाने की बात नहीं है यह वहां काचोला से कुछ लोग आ रहे हैं उसके बाद में यह यहां से आगे जाएंगे यह बच्चे जो काचोला गाउं के कस्वेगे रेने वाले वह यहां से थोड़ी दूरी प्रिजन यह के रहे हैं कि सब्सक्राइब नहीं मना गया है इसा बावना और मन की बात है डॉक्टर दो तिन तिन बार चेक कर चुके हैं यह तो डॉक्टर ही ते करते हैं